नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines Bihar और मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। देश भर में सीएए और एनआरसी को लेकर जो विद्रोह का माहौल है उसको लेकर लगातार राजनीतिक दलों के जो नेता हैं, तमाम नेता वो बयानबाजी कर रहे हैं, कोई पक्ष में कर रहा है तो कोई विरोध में। वहीं बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, केंद्र में राज्य मंत्री हैं अश्विनी चौबे, उन्होंने एक बार फिर से इसको लेकर बड़ा बयान दिया है। साथ ही साथ तेजस्वी यादव जो धरना में शामिल हो रहे हैं उसको लेकर भी जोरदार प्रहार किया है। आप सुनिए Ashwini Kumar Chaubey क्या कुछ कहते हैं।
में धरना प्रदर्शन होता है, लेकिन हिंसावादी तत्वों से सावधान रहिए। जो हिंसक काम करेंगे कानून उसके साथ, कानून उनको कभी नहीं छोड़ेगा।
TejashwiYadav भी धरना पर जाके बैठ रहे हैं सर कल कल भी।
धरना प्रदर्शन करो ना भाई, धरना प्रदर्शन से क्या होने वाला? करो शांतिपूर्वक, तुम धरना प्रदर्शन करते हो, जनता जानती है कि क्या बात है, जनता को सब कुछ मालूम है। और जनता को पागल बनाने का काम जनता नहीं की। तुम अगर कोई पागल खाना में चला जाए तो उसके लिए क्या कहें? जनता, जनता को झूठी बात बोल करके, अफवाह फैला करके, गलतफहमी पैदा करके जो लोग करेगा वो जनता उसको उसकी पूरी छुट्टी करेगी। और ये लोग चुनाव में दिखाई पड़ेंगे, चले जाएंगे कोई ई बिल में, कोई वो बिल में,
दिल्ली में चुनाव हो रही है, आप लोग सत्ता में वापस आएंगे फिर?
एकदम वापस आएंगे, चिंता मत करिए।
क्या नीतीश जी जाएंगे प्रचार करने? बुलाइएगा नीतीश जी?
हाँ जाएंगे जी, नीतीश जी का जब समझौता है तो जाएंगे।
हाँ?
तो आपने सुन लिया, उन्होंने सीधे तौर पे कहा कि भाई धरना में आप जरूर जाइए, लेकिन जनता ये जानती है वो लोग चुनाव के बाद फिर दोबारा मिलने वाले नहीं हैं। आपको बता दें कि देश में इन दिनों NRC-CAA को लेकर जो है वह विरोध का माहौल चल रहा है। देश के विभिन्न हिस्सों में लोग इसके खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, चाहे दिल्ली के शाहीन बाग की बात हो, चाहे पटना में सब्जी बाग हो, तमाम क्षेत्रों में लोग बैठे हुए हैं धरना पर, लगातार इस एक्ट का विरोध कर रहे हैं। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने इसको लेकर यह कह दिया है कि फिलहाल इस पर रोक लगाना संभव नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने एक सौ चवालीस याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए आ, केंद्र सरकार को एक महीने की मोहलत दी है और ये कहा है कि वो अपना पक्ष रखे। वहीं अमित शाह जो कि केंद्रीय गृह मंत्री हैं, उन्होंने सीधे तौर पे ये कह दिया है कि चाहे कुछ भी हो जाए सीएए वापस नहीं लिया जाएगा। तो देखने वाली बात होगी कि एक तरफ जहां तमाम विपक्ष के नेता जो हैं वह लोगों के बीच जा रहे हैं, NRC-CAA और एनपीआर को लेकर लोगों से बात कर रहे हैं, मंच से तमाम बातें कर रहे हैं, लोगों को संबोधित कर रहे हैं, वहीं सोशल मीडिया पर भी इसको लेकर जो है वह विरोध प्रदर्शन जारी, सोशल मीडिया पर भी इस तरह के बयानबाजी जारी है। वहीं अब अश्विनी चौबे ने तेजस्वी यादव पर एक जोरदार निशाना साधा। देखने वाली बात, बात होगी कि अश्विनी चौबे के इस बयान के बाद विपक्षी दल के नेताओं की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रियाएं आती है, क्या सच में यह एक चुनावी स्टंट है, तमाम चीजों पर हम आपको अपडेट रख रहे हैं। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।